हेलो बच्चों, हम बात कर रहे थे set theory की, जिसका लास्ट टॉपिक लगभग बाउंड्री पे पहुंच गए हैं। Practical Problems Union और Intersection की कुछ है, ठीक है। उनका एक फार्मूला है, जरा पहले ध्यान से इस फार्मूले को समझ लीजिएगा। हमने वेन डायग्राम बताया था। वेन डायग्राम में क्या था कि भाई ये एक यूनिवर्सल सेट है, ये यू है, उसमें एक सेट ए है और एक सेट बी है। ए का मतलब पूरा ए और बी का मतलब पूरा बी, उसमें ये वाला पार्ट भी शामिल है। तो देखिए ये जो बीच का पार्ट है उसको कहते हैं ए Intersection बी, ठीक। इतना जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट बचा इसको कहते हैं ए माइनस बी, और इतना जो पार्ट बचा वो कहते हैं बी माइनस ए, और तीनों को मिला दें तो ए यूनियन बी। ये हम पढ़ चुके हैं, पहले से भी हमको मालूम था, ठीक है। तो कुछ फार्मूले हैं, जैसे आपको number of A union B लिखना हो, number of A union B, number of मतलब कार्डिनल नंबर, मतलब उस सेट में जितने एलिमेंट्स हैं उनकी संख्या। तो देखने से लग रहा है कि नंबर ऑफ ए का मतलब पूरा ए और पूरा बी, तो आपने कहा भाई number of A plus number of B, लेकिन एक लफड़ा है, जब आपने नंबर ऑफ ए लिखा तो आपने पूरा ए यहां से यहां तक लिखा, यानी ये वाला पार्ट आपने इसमें शामिल किया, और जब नंबर ऑफ बी लिखा तो आपने फिर ये वाला पार्ट शामिल किया, तो आपने एक तरीके से इस वाले पार्ट को दो बार शामिल किया। तो एक बार हमको इसको माइनस करना पड़ेगा, minus number of A intersection B. तो एक तो ये फॉर्मूला बनता है, इसकी हेल्प से आपको समझ में भी आ गया होगा। दूसरा फॉर्मूला है, <clears throat> अगर आपको ए माइनस बी निकालना हो, number of A minus B, तो आपको साफ-साफ दिख रहा है कि इस पूरे ए में से ये जो कॉमन वाला पार्ट है इसको हटा दिया जाए, यानी कि हम कह सकते हैं इसको number of A minus number of A intersection B कर दें तो केवल ए वाला पार्ट निकल आएगा जो बी के साथ कॉमन न हो। और अगर आपको number of B minus A निकालना हो, number of B minus A, तो नंबर ऑफ बी में से ये वाला पार्ट माइनस कर दो, number of A intersection B, तो ये number of B minus A निकल आएगा। अब मान लीजिए ये तीन सेट होते, जैसे ए भी होता, बी भी होता और सी भी होता, तीन सेट होते ए बी सी, और आपको निकालना होता number of A union B union C.
तो फॉर्मूला होगा number of A plus number of B plus number of C. जब नंबर ऑफ ए आप लिख रहे थे तो ये वाला पार्ट पूरा आप ले रहे थे पूरा, नंबर ऑफ बी लिख रहे हैं तो ये वाला पार्ट पूरा ले रहे हैं, तो ये वाला पार्ट आपको माइनस करना पड़ेगा। Minus number of A intersection B minus number of B intersection C minus number of C intersection A. और प्रैक्टिकली देखेंगे तो ये वाला पार्ट जो तीनों में है वो एक बार एक्स्ट्रा माइनस हो चुका है, तो इसको प्लस करेंगे number of A intersection B intersection C. तो ये फार्मूले हैं, इन फार्मूले जो हैं इनका यूज करके हम क्वेश्चन लगा सकते हैं या हम वेन डायग्राम की हेल्प से लगा सकते हैं। जब बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन होता है तो वहां पर हम वेन डायग्राम से बात करते हैं, ठीक है। तो इन फार्मूले का इस्तेमाल हम करेंगे और हम जा रहे हैं बात करने इस एक्सरसाइज की। <clears throat> ये इसकी एक्सरसाइज लास्ट है और मिसलेनियस इसके बाद आएगी। एक्सरसाइज नंबर 1.6, NCERT एक्सरसाइज 1.6, देखिए ध्यान से। 1.6 पहला क्वेश्चन, ये कह रहे हैं कि नंबर ऑफ एक्स और वाई दो सेट हैं, नंबर ऑफ एक्स लिखा हुआ है 17, नंबर ऑफ वाई लिखा हुआ है 23, number of X union Y लिखा हुआ है 38 और कह रहे हैं number of X intersection Y की वैल्यू आपको निकालनी। फॉर्मूला हम जानते हैं, वी नो दैट, सब में वी नो दैट लिखेंगे, इसी से कट कॉपी पेस्ट कर लेना, बार बार हम नहीं लिखेंगे कि number of X union Y is equal to number of X plus number of Y minus number of X intersection Y. ये फॉर्मूला होता है, अभी हम बता चुके हैं। ये कितना दिया है, अब आप कहेंगे ये तो भाई दिया है 38, एक्स कितना दिया है 17 प्लस 23 और ये आपको निकालना है। तो जब ये निकालेंगे तो इसको इधर शिफ्ट कर दो, 38 को उधर शिफ्ट कर दो, तो number of X intersection Y क्या निकलेगा, सात तीन दस, दो एक तीन एक चार, फोर्टी माइनस थर्टी एट, तो ये कितना आएगा 2। तो this is first question. Second part देखिए, सेकेंड पार्ट में कह रहा है कि एक्स और वाई दो सेट हैं, तो दिस इज फर्स्ट क्वेश्चन, इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन देखिए, इसी में हम वैल्यू लिख देंगे क्योंकि सेम क्वेश्चन लिखा हुआ है। कहते हैं एक्स और वाई दो सेट हैं, number of X union Y लिखा है 18, ये दिया है 18, नंबर ऑफ एक्स दिया है 8, ये दिया है 8, नंबर ऑफ वाई दिया है 15, ये दिया है 15, और एक्स इंटरसेक्शन वाई फिर निकालना है, फिर वही फॉर्मूला, ये हो जाएगा 18, ये हो जाएगा 8, ये हो जाएगा 15। तो जब इसको उधर ले जाएंगे तो ये 15 8 23 आएगा, माइनस अठारह, तो कितना आएगा, इसकी वैल्यू 5 आएगी। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 2 है। जरा थर्ड क्वेश्चन देखिए। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि a group of 400 people 250 can speak Hindi. देखिए जैसे कहा गया कि 250 लोग हिंदी बोलते हैं, केवल हिंदी नहीं बोला गया, हिंदी बोलते हैं मतलब वो और भाषाएं भी बोलते होंगे। तो कह रहे हैं कि और 200 लोग इंग्लिश बोलते हैं कि how many may, uh, people speak both Hindi and English. तो 400 लोग हैं। हमने मान लिया कि जो एच है वो रिप्रेजेंट करता है हिंदी स्पीकर, जो हिंदी बोलते हैं। अब देखिए हिंदी बोलते हैं मतलब ओनली हिंदी नहीं बोलते हैं, केवल हिंदी नहीं बोलते हैं, और ई बोलते हैं, ये हमने कहा ये इंग्लिश स्पीकर है, इंग्लिश स्पीकर है, ये इंग्लिश बोलते हैं। अब टोटल लोग हैं 400, तो number of Hindi union English दोनों हो गए 400। हिंदी बोलने वाले 250 हैं, नंबर ऑफ हिंदी स्पीकर हैं 250, नंबर ऑफ इंग्लिश स्पीकर हैं 200। अब आप प्रैक्टिकली समझेंगे साहब ये 250 ये 200 तो 450 हो गए। अरे भाई ये ओनली हिंदी नहीं है, इसमें और भी भाषाएं वो बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप, आपको निकालना है number of Hindi intersection English, मतलब हिंदी भी बोलें और इंग्लिश भी बोलें। तो फॉर्मूला मेरे पास होता है number of H union E is equal to number of H plus number of E minus number of H intersection E. तो ये हो गया आपका 400, ये हो गया आपका 250, ये हो गया 200, और इसको हमने मान लिया x, मान लेते हैं सही। तो इसको हमने मान लिया x, x को इधर ले आओ, तो x is equal to two four hundred fifty minus four hundred, तो 50 लोग ऐसे होंगे जो दोनों भाषाएं बोल रहे होंगे। अब जरा देखिए, अगर इस क्वेश्चन में थोड़ा ड्रामा करते कि ओनली इंग्लिश कितने बोल रहे हैं, तब आप फार्मूले से निकालने में थोड़ा दिक्कत हो जाती है। जरा समझिएगा, इसको वेन डायग्राम से बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। देखो ध्यान से, ये है यूनिवर्सल सेट, यानी इसमें टोटल 400 लोग बैठे हुए हैं। ये हिंदी स्पीकर हैं और ये इंग्लिश स्पीकर हैं। तो सबसे पहले आप यहां पर लिखो दोनों बोलने वाले कितने हैं, 50। अब देखो ये पूरे हिंदी स्पीकर हैं, हिंदी वाले बोलने वाले कितने हैं, 250। उसमें से 50 लिख चुके हैं आप, क्योंकि हिंदी वाले बॉक्स में लिखा है आपने, तो यहां लिख देंगे 200, यानी 200 लोग केवल हिंदी बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश बोलने वाले कितने हैं, 200, तो ये आप लिख चुके हैं 50, तो यहां 150 लिख देंगे। तो ओनली इंग्लिश कितने होंगे, 150। तो ओनली भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है। ये हो गया थर्ड क्वेश्चन, नोट कर लीजिए इसको। फोर्थ देखिए क्या है। <clears throat> वेन डायग्राम ज़्यादा हेल्प करता है जब कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन होते हैं, बहुत सारे ओनली इंग्लिश, इंग्लिश बोले तो अंग्रेजी ना बोले, अंग्रेजी बोले तो उर्दू ना बोले, बहुत टेक्निकल जब लेते हैं तब होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि एस और टी दो सेट हैं, नंबर ऑफ एस दिया है 21, नंबर ऑफ टी दिया है 32, number of S intersection T दिया है 11, तो number of S union T निकालना है। तो हम जानते हैं number of S union T क्या होता है। अब ये सुट ना पढ़िएगा, ये यूनियन लिखा हुआ है, number of S plus number of T minus number of S intersection T. तो रख दो वैल्यू 21 प्लस 32 माइनस 11 कितना आएगा, दो एक तीन, तीन दो पाँच माइनस 11, तो ये 42 आएगा। तो ये आपका हो गया फोर्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, नोट कर लीजिए इसको। फिफ्थ क्वेश्चन में कहते हैं एक्स और वाई दो सेट हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में भी ऐसे ही है, इसलिए इसी में हम फिफ्थ क्वेश्चन इंडिकेट लिखे दे रहे हैं। फिफ्थ क्वेश्चन, एक्स और वाई दो सेट हैं, नंबर ऑफ एक्स दिया है 40, नंबर ऑफ एक्स दिया है 40, नंबर ऑफ वाई आपको निकालना है। नंबर ऑफ वाई इन, इन्होंने कहा भाई पता नहीं कितना है, और number of X union X union Y ये दिया हुआ है 60, और number of X intersection Y, X intersection Y ये दिया है 10। तो ये फॉर्मूला हो गया number of X union Y is equal to number of X plus number of Y minus number of X intersection Y. Union कितना दिया हुआ है 60, एक्स कितना दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है आपका 40, वाई कितना दिया हुआ पता नहीं, और इंटरसेक्शन कितना दिया हुआ है 10। तो ये कितना हो गया, ये 60 हो गया, ये 40 माइनस 10 30 हो गया, प्लस नंबर ऑफ वाई। तो जब नंबर ऑफ वाई निकालें कितना आएगा, 30 आएगा। तो this is question number fifth, ठीक है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केवल फार्मूला बेस्ड है, ये ध्यान रखिए, Hindi only Hindi only word लगेगा तो केवल उसके लिए है। जैसे लिखा है सिक्स क्वेश्चन कहा गया है, in a group of 70 people, 70 लोग हैं, 37 लाइक्स कॉफी और 52 लाइक्स टी, तो सी जो है वो कॉफी ड्रिंकर है, कॉफी ड्रिंकर। अब ड्रिंकर वो ना समझ लीजिएगा, पानी पीने वाले भी ड्रिंकर होते हैं, और टी जो है वो टी ड्रिंकर है।
हम टी ड्रिंकर हैं, कॉफ़ी महंगी आती है, कौन पिए कॉफ़ी बेकार, वो सस्ती आती है, चाय इतनी सस्ती खरीद लो जा करके तो हो जाता है। अब अच्छा ये भी कह रहे हैं कि दोनों में से कोई ना कोई कुछ पीता है, कुल सत्तर लोग हैं, तो number of coffee in, in union, ये, ये कट ना पढ़िएगा, कट कुट ऐसा ना पढ़िएगा, ये सी इन यूनियन टी, कुल सत्तर लोग हैं और कहते हैं thirty seven like coffee, like coffee बोला, ओनली कॉफी नहीं बोला है। तो नंबर ऑफ कॉफी ड्रिंकर जो है वो है फिफ्टी टू, थर्टी सेवन सॉरी, मतलब ये कॉफी पीते हैं और ये चाय भी पीते होंगे। और नंबर ऑफ टी ड्रिंकर जो है वो है फिफ्टी टू, और कहते हैं कि each person likes at least one of the two drink, मतलब कोई ना कोई कुछ पीता है, ये नहीं इसमें कोई बिना ड्रिंकर वाला नहीं है। तो कहते हैं दोनों पीने वाले बताओ, number of C intersection T बताओ। बस पढ़ चुके हैं formula, number of C union T is equal to number of C plus number of T minus number of C intersection T. तो ये हो गया आपका number of C union T सत्तर है, कॉफ़ी वाले थर्टी सेवन है, चूंकि महंगी है तो कम लोग पीते हैं, चाय सस्ती है, तो ये number of C intersection T seventy, ये कितना आएगा, सात दो नौ पाँच तीन आठ minus number of C intersection T. अब ये नहीं बताएंगे माइनस उधर जाएगा प्लस उधर जाएगा, आपको मालूम है। तो number of C intersection T is equal to eighty nine minus seventy बोले तो उन्नीस लोग। अब जरा यहां पर थोड़ा दिमाग लगाइए, <clears throat> अगर मैं वेन डायग्राम बनाता ऐसे, ठीक है, ये यूनिवर्सल सेट, ये कॉफी, ये टी, ये ये कॉफी, ये टी है, ये दोनों पी, पीते हैं, तो दोनों वाले हो गए उन्नीस, ठीक है। कॉफी वाले कितने हैं, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में उन्नीस आपने लिख दिया, तो थर्टी सेवन में उन्नीस माइनस करो, हमें नहीं आता माइनस करके देख लो कैलकुलेटर से, सत्रह में नौ गए, नौ आठ सत्रह, और यहाँ बचेगा एक, नौ आठ सत्रह, एक दो तीन, अट्ठारह लोग ये होंगे। अच्छा टोटल कॉफ़ी वाले कितने हैं, चाय वाले बावन हैं, बावन में उन्नीस आप लिख चुके हैं, तो कितना आएगा, तीन आएगा, और ये चार दो चार में एक गया तीन, नौ तीन बारह, तीन एक चार पाँच, तैंतीस लोग। तो अगर आपसे कहा है कि केवल कॉफ़ी कितने लोग पीते हैं, तो आप कहेंगे अठारह, केवल चाय ओनली अगर वर्ड यूज़ करेंगे तब ये आप आप करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिक्स क्वेश्चन नंबर। सेवन देखिए, अच्छी बात है यहां पर भी काम चल गया, इनमें क्रिकेट और टेनिस है तो सीटी से काम चल गया हमारा, अच्छी बात है। कॉफी, टी, क्रिकेट और टेनिस। सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि कुछ लोग क्रिकेट पसंद करते हैं, कुछ लोग टेनिस। तो सेवेंथ क्वेश्चन, तो सी हो गया क्रिकेट वाले हैं ये, और ये हो गया टेनिस वाले हैं। टेनिस की स्पेलिंग क्या होती है, इंग्लिश समझ नहीं आती, T E double N I S आती है, झूठ बोल रहे थे। देखो लिखा है in a group of 65 people 40 likes cricket. अब कोई, कोई ना कोई गेम पसंद करता है, तो टोटल 65 है, तो number of C union T ये 65 हो गए। इसमें कह रहे हैं 40 को क्रिकेट पसंद है, नंबर ऑफ क्रिकेट वाले हैं 40। हमने कहा ओनली क्रिकेट नहीं बोला गया, क्रिकेट जो पसंद करता है वो टेनिस भी हो सकता है पसंद करता हो। और नंबर ऑफ, और कहते हैं, अ, 10 likes both cricket and tennis, number of cricket intersection tennis ये 10 होता है। और how many likes tennis only and not cricket and how many like tennis. तो पहले नंबर ऑफ टेनिस प्लेयर निकालिए। अब देखिए यहां पर थोड़ा सा वेन डायग्राम की हेल्प आप लेंगे। देखिए number of C union T क्या होता है, number of C plus number of T minus number of C intersection T. Union T कितना है, 65 है, नंबर ऑफ सी 40 है, नंबर ऑफ टी हमको नहीं मालूम, माइनस सी इंटरसेक्शन टी कितना है 10। तो ये कितना हो जाएगा, ये 65 हो गया, 40 माइनस 10 30 प्लस नंबर ऑफ टी, तो नंबर ऑफ टी कितना निकलेगा 35। 35 लोग टेनिस पसंद करते हैं। इन्होंने कहा how many like tennis only and not cricket. देखिए दो तरीके से इसको लगा सकते हैं, नंबर ऑफ टेनिस पसंद करने वाले माइनस क्रिकेट पसंद करने वाले। तो हमने क्या कहा था कि नंबर ऑफ टेनिस में से minus number of T intersection C minus कर दो, अभी हम बता चुके हैं। तो टेनिस वाले हो गए 35 और दोनों वाले कितने हो गए, दोनों वाले हो गए 10। तो 25 लोग हैं जो केवल टेनिस पसंद करते हैं। <clears throat> ठीक है, तो ये वेन डायग्राम से बना सकते हैं। वेन डायग्राम ये हुआ जाकर के, ये, ये क्रिकेट वाले हैं, ये टेनिस वाले हैं, ये क्रिकेट वाले हैं, ये टेनिस वाले हैं। दोनों पसंद करने वाले कितने हैं, 10, तो ये 10 हो गए। क्रिकेट कितने हैं, 40, 40 में 10 लिखा है तो ये 30 हो गए। टेनिस वाले 35 तो ये 25 हो गए। तो केवल टेनिस 25, केवल क्रिकेट 30। तो इस प्रकार से भी आप इसको लगा सकते हैं। ठीक है, एट्थ क्वेश्चन देखिए क्या बता रहा है। आज ये चैप्टर फिनिश हो गया, मिसलेनियस अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिसलेनियस बोले तो सब, सब कुछ पढ़ा दिया जाए, वही वाला है। लिखा है कि a committee, in a committee 50 people speak French. तो यानी कि इसमें हमने एफ मान लिया जो फ्रेंच स्पीकर है, फ्रांसीसी बोलते हैं, फ्रेंच स्पीकर, और एस हमने मान लिया स्पेनिश बोलते हैं।
तो 50 पीपल जो है, नंबर ऑफ फ्रेंच स्पीकर जो है 50, ओनली फ्रेंच नहीं दिया हुआ है, फ्रेंच का मतलब दूसरी भाषा भी वो बोलते हैं। और 20 पीपल नंबर ऑफ स्पेनिश जो बोलते हैं वो 20 पीपल हैं। 10 speaks both, number of French intersection Spanish वो है 10। तो how many speaks at least one of these two language, यानी कि टोटल पर्सन कितने हैं। तो number of F union S, इसको फुस ना पढ़िएगा, फुस नहीं लिखा है, एफ यूनियन एस है। तो number of F union S is equal to क्या होता है, number of F plus number of S minus number of F intersection S. तो नंबर ऑफ एफ कितना है 50, नंबर ऑफ एस कितना है 20 माइनस 10, तो 60 लोग हैं, तो टोटल पर्सन है, कोई ना कोई भाषा बोलते हैं। तो ये आपका <clears throat> एक्सरसाइज 1.6 है। इसके बाद मिसलेनियस, मिसलेनियस का मतलब जो कॉन्सेप्ट आपको पढ़ा दिया गया। Next in the next video, thank you.